हेलो स्टूडेंट, मैं doctor Anju Mittal BSc part first में आज हम बैक्टीरिया में cyanobacteria blue green algae algae ही है, लेकिन इसके, इस, ये बैक्टीरिया से इनमें काफ़ी रिजम्बलनेस है, इसलिए इसे साइनोबैक्टीरिया भी कहा जाता है। लेकिन ये एल्गी के समान ही फोटोसिंथेसिस का काम करते हैं, उनमें पिगमेंट्स पाए जाते हैं जिससे फोटोसिंथेसिस करते हैं और अपना जो भोजन है वो खुद बनाते हैं। इसलिए इसे एल्गी के पास में, साथ में इसमें सेलुलोजिक भित्ति प्लांट्स के समान पाई जाती है और लेकिन इनमें बैक्टीरिया से भी समानता देखने को मिलती है। और ये डिफरेंट टाइप के हैबिटेट्स जैसे सॉइल में, वाटर के अंदर एंड एनवायरनमेंट के अंदर और सी एंड बर्फ़ मतलब स्नो के अंदर और वाटर एंड हॉट स्प्रिंग्स में भी ये पाई जाती है इनकी स्पीशीज़। ये इनमें न्यू हरित शैवाल कहा जाता है क्योंकि और भी कहा जाता है क्योंकि इनके अंदर पिगमेंट्स की वजह से इनका जो कलर है वो ब्लू ग्रीन कहलाता है। और साइनोबैक्टीरिया क्योंकि ये बैक्टीरिया से इनके अंदर काफ़ी समानता जो मिलती है, इसको एक अलग ग्रुप के अंदर भी रखा गया है, मिक्सोफाइसी या साइनोफाइसी में से रखा गया है। और international code of nomenclature of bacteria के हिसाब से इनमें बैक्टीरिया से काफ़ी रिजम्बलनेस देखने को मिलती है। जैसे कि ये प्रोकैरियोटिक स्ट्रक्चर को शो करते हैं जहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है और इनमें न्यूक्लियस भी एब्सेंट है और जो कोशिका भित्ति के बाहर म्यूसिलेज शीथ पाई जाती है बैक्टीरिया के समान ही। और हार्मोगोनिया जैसे जनन प्रक्रिया के अंदर स्ट्रक्चर इसमें पाई जाती है और इनमें जो गति है और उनके आकार के अंदर भी ये जीवाणुओं से, सल्फर जीवाणुओं से Oscillatoria काफ़ी रिजम्बल करता है। और इसमें एंटीबायोटिक के प्रति इनकी सेंसिटिविटी का शो करना ये इसके बैक्टीरिया के काफ़ी इनके समकक्ष इनको रखता है। और ये सल्फर एंड नाइट्रोजन के मेटाबॉलिज्म में भी ये बैक्टीरिया के समान ही है और साथ में इनमें जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन भी इनमें बैक्टीरिया के समान पाया जाता है। और साथ में ही इनमें फ्लैजला, एब्सेंट ऑफ फ्लैजला का इसमें अभाव और जनरली इनमें समानताओं के, इतनी समानताओं में ये यहाँ पर एब्सेंस ऑफ फ्लैजला भी एक सम, इसके साथ में है, इनके समीप है बैक्टीरिया से, लेकिन फोटोसिंथेसिस जो फंक्शन है जो प्लांट्स में ही हो सकता है पिगमेंट से, जैसे कि ये अपना भोजन बनाते हैं, वो ये समानता शो करते हैं एल्गी के साथ में। तो इसको डिफरेंट डिफरेंट एल्गीलॉजिस्ट ने इसको बैक्टीरिया से ज़्यादा इनको एल्गी माना है। ऑसिल्टेरिया जिसको Cyanophyceae and order Nostocales and family Oscillariaceae में रखा है और ये फ्रेश वाटर एल्गी है और साथ में ये किसी पॉन्ड, पॉन्ड के अलावा जहाँ पर थोड़े कुछ वाटर, जहाँ रिजर्व वाटर है अलग-अलग स्थान पे, वहाँ पर भी इनके चिकने जाल को जहाँ पे म्यूसिलेज टाइप के एल्गी को देखा जा सकता है। और कुछ इनमें जो कि प्लांकटोनिक है जैसे कि ऑसिल्टेरिया प्रोलोफिका, और एक ये तंतु जैसे है जिसमें एक साल यूनिसीरिएट क्रम के अंदर लगी हुई है, एक सेल के ऊपर एक सेल, जिसकी सेल्स की चौड़ाई ज़्यादा है और लंबाई कम होती है और ये एक सेल के बाद में एक पंक्ति के अंदर लगी हुई है, कोई भी ब्रांच इनके अंदर नहीं होती और ये इसलिए इनको हम ट्राइकोम कहते हैं। सभी स्पीशीज़ में समानता है लेकिन उनकी जो एपिकल पोर्शन है, एपेक्स है, उनमें कुछ भिन्नता देखी गई है, जैसे कि एक्यूट होना एक्यूमिनेटा स्पीशीज़ में पाया जाता है और इनमें एज ए डिस्कॉइड, डिस्क जैसे स्ट्रक्चर, जैसे कि इसमें सी में दिखाई दे रहा है, जिसके अंदर डिस्कॉइड जैसा यहाँ पे स्ट्रक्चर बन रहा है, उसे ऑसिल्टेरिया प्रिंसेसिस में, और यहाँ पर डी के अंदर ऑसिल्टेरिया प्रोबोसीडिया, जिसमें एक कैलिप्ट्रा जैसा एक स्ट्रक्चर यहाँ पर बन रहा है। और ये सभी जो तंतु है, तंतु जैसे स्ट्रक्चर है, यूनिसीरिएट स्ट्रक्चर है, इन पे एक म्यूसिलेज यहाँ पर पाई जाती है। म्यूसिलेज एक आवरण बैक्टीरिया के समान ही इनके अंदर होता है।
ये एक इलेक्ट्रॉन स्ट्रक्चर है बैक्टीरिया इसके Oscillatoria का। और यहाँ पर ये एक थैलस जिसको थोड़ा सा बताया गया है कि यहाँ पर थोड़ा लार्ज साइज़ के अंदर थैलस को और थैलस में इसकी जो, जो एक यूनिसीरेट स्ट्रक्चर है इनकी सेल प्रोकैरियोटिक सेल है और जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है और इनकी जो स्ट्रक्चर है ये सेलुलोज से बनी हुई होती है और तीन परतों में बनी होती है और ये तीन परतें इनमें ट्राइकोम की तीन परतें जिसमें बाहर आ, की परत पतली है उसके आ, बीच की वन सिक्सटी एमस्ट्रॉन्ग और टू थाउजेंड जो सबसे इनर वाली बनी हुई है। थ्री परत और ये बैक्टीरिया के समान इनर जो है इसकी, जिसमें म्यूकोपेप्टाइड से निर्मित है, कार्बोहाइड्रेट, अमीनो एसिड और फैट्स, फैटिक एसिड बने हैं और इनका जो प्रारूप है वो प्रोकैरियोटिक सेल है, लेकिन इसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया है, बाहर जो क्रोमोप्लास्ट और इनर को सेंट्रोप्लास्ट कहा जाता है। और क्रोमोप्लास्ट में फोटोसिंथेटिक लैमेली पाई जाती है, जिसमें यहाँ पर अन्य प्लांट्स जैसे होते हैं वहाँ पर प्लास्टिड नहीं होते और यहाँ पे फोटोसिंथेटिक लैमेली होती है और इनके pigments C phycocyanin and C phyco और इरिथिन वो काफ़ी मात्रा में पाई जाती है। और जो कि प्लांकटोनिक है उनके अंदर स्यूडो वैक्यूल्स पाई जाती है क्रोमोप्लाज्म में, जिसमें कि कुछ गैसेस वहाँ पर भरी हुई होती है और ये इनके अंदर जिससे कि इनका प्लावन है वो वो बढ़ जाता है और ये पानी के ऊपर तैरने लग जाते हैं। और जैसे रिक्तिकाएँ हटती हैं, वैक्यूल्स हटती हैं, पानी में ये डूब जाती हैं। और सेंटर में न्यूक्लियो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, मैटर भरा हुआ है और इसके चारों तरफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट है, साथ में न्यूक्लियस भी यहाँ पर एब्सेंट है। इसे इंसिपिएंट या आरंभी नेंद्र केंद्रक कहा जाता है। और यहाँ पर कोशिकाओं के सेंट्रोप्लाज्म में कुछ पॉलीहेड्रल बॉडीज पाई जाती है, जिसे राइ राइबुलोज डाइफॉस्फेट कार्बोहाइड्रेट नामक जहाँ पर यहाँ पे एंजाइम्स होते हैं जो कि CO2 के फिक्सेशन में हेल्प करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आ, कुछ बॉडीज़ जिसके अंदर आ, होती हैं जिसमें फॉस्फेट्स होता है, ये पॉलीफॉस्फेट बॉडीज़ कहा जाता है उसे, और ये थाइलेकॉइड्स पटलाओ पटलिकाओं के बीच के अंदर पॉलीग्लूकोन ग्रैन्यूल्स भी यहाँ पर पाई जाती है और इनके अंदर इनमें ग्रोथ पाई जाती है और वो इंटर कैलरी ग्रोथ होती है और इनकी सभी सेल्स में डिवीज़न होने में ये सक्षम है। ये सभी सेल्स सभी सेल्स के अंदर ये डिवाइड होने में ये सक्षम है। प्रत्येक जो सेल है वो डिफरेंट स्ट्रक्चर बना सकती हैं और इनमें ये एक दूसरे से इनका प्रोटोप्लाज्म है वो जा सकता है। प्लाज्मो छिद्र होते हैं जिसे प्लाज्मोडेस्मेटा हम कहा जाता है कि एक दूसरे की सेल से इनके संपर्क जो है वो बना रहता है। और इनके जो जो पट है वो यानी कि पूरी तरह से पट सेपरेट है, उनके अंदर छिद्र पाए जाते हैं। और इनके chlorophyll A, C phycocyanin, C phycoerythrin, photosynthetic pigments और इसके अलावा इनमें जो रिजर्व फूड है वो ग्लूकोज एंड ग्लाइकोजन के रूप में है और साइकोफाइसिन स्टार्च एंड ग्लाइकोप्रोटीन के रूप में इनका जो फूड है वो रिजर्व रहता है। प्रकाश संश्लेषण से ग्लूकोज एंड ग्लाइकोलोजन का निर्माण होता है जो कि साइकोफाइसिन स्टार्च एंड ग्लाइकोप्रोटीन के रूप में इनका फूड रिजर्व रहता है। और इनमें रिप्रोडक्शन है वो वेजिटेटिव मेथड से होता है और इसमें asexual and sexual reproduction absent है। यहाँ पर हार्मोगोनिया के थ्रू यहाँ पे जो बन रहा है स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, बनते हैं इसके अंदर हार्मोगोनिया। तो हार्मोगोनिया इसके ट्राइकोम को सेपरेट करने के लिए जो डिस्क लाइक स्ट्रक्चर बन रहे हैं और बीच की जो सेल है जिसके अंदर बीच में प्रोटोप्लाज्मिक मटेरियल ख़त्म होने के साथ में वो चपटी सेल बन जाती है और जिसे हम नेक्रिडिया कहते हैं उन सेल को। और ये जो नेक्रिडिया सेल्स हैं और ये कोशिकाएँ जिसमें प्रोटोप्लाज्म है वो ख़त्म हो गया है और ये दबाव के कारण बाय कॉनकेव प्रतीत होती हैं और इनके जो बीच का जो हिस्सा है, जो लिविंग सेल है, जिसे हम हार्मोगोनिया कहते हैं, और ये हार्मोगोनिया डिफरेंट एक अलग से अपना स्ट्रक्चर या नया तंतु बनाने के लिए अलग सेपरेट हो जाती हैं। और इस तरह से ये हार्मोगोनिया जिनका जो जीव द्रव्य या इनका प्रोटोप्लाज्म है वो म्यूसिलेज में परिवर्तित हो गया है और निर्जीव as a non living cell के अंदर ये कन्वर्ट हो जाती है। और इसमें एक बहुत ही जो इम्पोर्टेंट करेक्टर है कि इसमें मूवमेंट पाया जाता है और ये जो मूवमेंट है केवल ये Oscillatoria के अंदर ही पाया जाता है। ये स्पॉन्टेनियस और जहाँ पे कभी सनलाइट है, सनलाइट में ये मूवमेंट को ये शो करते हैं। जैसे कि फर्स्ट है यहाँ पे ग्लाइडिंग या क्रीपिंग टाइप का, जिस ये रिथमिक है और यहाँ पर लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के एक्सिस में इनकी गति होती है, वो एक ही जगह पर ये इसमें आकार में कोई भी यहाँ पर डिफरेंस नहीं होता है और ये एक स्मॉल यहाँ पर इनका जो मूवमेंट्स है ये दिशा के अंदर डिफरेंट दिशा में ये मूव करते हैं और ये जो कहलाती है ग्लाइडिंग मूवमेंट है, ये यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, जहाँ पर एक स्थान पे रह के और डिफरेंट दिशाओं के अंदर ये मूव कर रहे हैं। और दूसरा है यहाँ पर ऑसिलेटरी मूवमेंट और ये पेंडुलम के समान है, जहाँ पर ये दाईं और बाईं और ये गति करते हैं और इनमें इन गतियों के लिए अलग-अलग स्पष्टीकरण दिए गए हैं कि इनका जो मूवमेंट है वो इस तरह से क्यों होता है। ये, ये इनके कुछ साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग इसमें कुछ सीलिया होते हैं जो कि जहाँ पर ये दिखाई न देने वाले सीलिया इनके ऊपर हैं और या इनमें गति है, इनमें उपस्थित जो भित्ति पर पोर्स के थ्रू इनमें कुछ म्यूसिलेज सब्सटेंस के थ्रू यहाँ पे जो गति होती है, जो भित्ति पर ये जाने से, छिद्रों से और श्लेष्मा के पदार्थ से इनमें गति होती है या ये शीर्ष के आधार पर ये कुछ रिथमिक कॉन्ट्रैक्शन वेव्स के कारण होती है या इनमें ऑस्मेटिक प्रेशर का ये के कारण होता है और ये जो सिद्धांत है वो उनके अकॉर्डिंग ऑस्मेटिक प्रेशर है वो इनके आ, कारण बनता है ऑसिलेटरी मूवमेंट के लिए। उसके अलावा फ्रेगमेंटेशन इनमें जनन जो है फ्रेगमेंटेशन जैसे कि कोई भी तंतु है वो डिफरेंट डिफरेंट उसमें ब्रेक हो गया तो और अपना एक न्यू थालस बनाने के अंदर सक्षम है।